Hello students, myself Nitin Singh from Chanakya college of education. आज की क्लास में मैं, मैं डीएलएड सेकंड ईयर से टीचिंग ऑफ मैथमेटिक्स गणित का शिक्षण शास्त्र पेपर में एस सेवन सब्जेक्ट कोड के अंतर्गत यूनिट फोर्थ में डिस्कशन करेंगे। प्रीवियस वीडियो में हम लोगों ने देखा था क्षेत्रफल की समझ, अंडरस्टैंडिंग बच्चों में कैसे किया जाए, उसके कंसेप्ट्स को, उसके फार्मूलेज को, पेरीमीटर्स के बारे में कैसे आइडिया, कैसे समझ विकसित किया जाए कि वह ज्ञान स्थायी रहे, बच्चों के लिए प्रभावकारी रहे। आज उसी कड़ी में हम लोग आयतन के बारे में देखने का प्रयास करते हैं। आयतन की समझ क्या होती है, उसको कैसे बच्चों में दिया जाना चाहिए, इसके क्या-क्या तरीके हैं, क्या-क्या गतिविधियाँ बच्चों के कराई जाए, किस विधि से दिया जाए, इन तमाम बिंदुओं को देखने का प्रयास करते हैं। Volume, अंडरस्टैंडिंग Of Volume. आयतन तीन बीमी फैलाव का नाप है। डिब्बे, नोटबुक, बंद पीपा, अलमारी, ईंट, पत्थर जैसी त्रिविमी बंद वस्तुओं जितनी जगह घेरती हैं वह सब आयतन होता है। इट मीन्स ये जितना हम लोगों ने देखा, डिब्बा, नोटबुक्स, अलमारी, ईंट, पत्थर एंड सो ऑन, जो वस्तु हम लोग देखते हैं, ऐसी आकृति जिनमें तीन बीमी हो। तीन बीमी कहने का मतलब लंबाई भी हो, चौड़ाई भी हो और ऊंचाई भी हो। इट मीन्स लेंथ, ब्रेथ और हाइट तीनों हो। तो इस ऐसी आकृति जिसमें ये तीनों डायमेंशंस पाई जाएं, वो बंद आकृति में जितनी जगह घेरती हैं वह इसका वॉल्यूम होता है। अर्थात आयतन यानी इन वस्तुओं द्वारा घेरी गई जगह। ये जब आर्टिकल्स हैं ये कितनी जगह घेरते हैं, लेकिन बच्चों को घेरी गई जगह का एहसास देने के लिए कुछ पत्थर, ईंट, लोहे के टुकड़े आदि इकट्ठा कर लेते हैं और प्लास्टिक की बाल्टी में भर ले भर देंगे। उसके बाद हम वस्तु को धागे में बांध कर एक एक करके पानी में डुबोएंगे। आप देखेंगे हर बार जो पानी का तल है बराबर ही रहता है, ऐसा नहीं है। जैसा होगा पर चर्चा बच्चों से करेंगे, ये प्रश्न बच्चों से पूछेंगे कि हम जितनी भिन्न भिन्न आर्टिकल्स को पानी में मर्ज कर रहे हैं, डुबो रहे हैं, उसमें आपको क्या दिखाई पड़ रहा है, क्या आप आभास कर रहे हैं, क्या पानी का तल सबसे ऊंचा कब हुआ, ऐसा क्यों हो रहा है कि पानी उस आर्टिकल को उसको डुबोने पर पानी का लेवल बढ़ जा रहा है।
तल अलग अलग क्यों बढ़ता है, आर्टिकल को बदल देने से पानी का जो स्तर है अलग रहता है, डुबोई गई वस्तु के साइज और पानी के तल के बीच में क्या संबंध है, इत्यादि बातों को हम बच्चों के सामने प्रस्तुत करते हैं और इन सब प्रश्नों पर चर्चा करते हैं, चर्चा करेंगे। और बार बार बच्चों को घेरे गए आयतन का एहसास हो, ऐसे दो वस्तुओं के आयतन की तुलना कर सकें। दो असमान आयतन की तुलना आप निम्नलिखित गतिविधियों की हेल्प से कर सकते हैं। ये एक गतिविधि है जिसको हम लोग समझने का प्रयास करते हैं। एग्जाम्पल, दो पत्थर है, इसमें आयतन की तुलना करनी है। कांच का एक आयताकार बर्तन लेते हैं, कांच के बर्तन को तीन बटे चार भाग भर लेते हैं। इट मीन्स ये कोई तीन बटे चौथाई का मतलब केवल एक पार्ट उसको खाली रखते हैं, बाकी तीन पार्ट उसको फुल अप कर देते हैं। और जैसा कि ग्राफ इसमें दिया गया फिगर में, हम उस पर एक क्राफ्ट पेपर की पट्टी चिपका देते हैं समझने के लिए। ये जैसे क्राफ्ट पर आर्टिकल ये दिया गया ग्राफ पट्टी, इस प्रकार से हम आर्टिकल को बना लेते हैं। ठीक, तीन चौथाई मतलब कि उसका केवल एक हिस्सा बचा हो और तीन तीन हिस्से उसमें भरा हुआ हो, पानी से मर्ज हो। तब हम क्या देखेंगे इस गतिविधि से। सबसे पहले ग्राफ पेपर की पट्टी को खाने गिनकर पानी का तल पढ़ लेते हैं। इसमें काउंटिंग कर लेते हैं कितने खाने तक पानी का तल है। और अब पत्थरों को एक एक धागे में बांध लेते हैं चित्र के अनुसार, जैसा कि ये फिगर में दिया गया है। इस प्रकार से पत्थर को एक थ्रेड में बांध लेंगे और पत्थर को पानी में डुबोएं और पानी के तल में हुए परिवर्तन को नोट करते हैं। फिर वही प्रक्रिया दूसरे पत्थर के साथ पानी में डुबोते हैं, उसके तल को रीडिंग करते हैं और ये प्रक्रिया हम चार पाँच बार अन्य बार करते जाते हैं। और बच्चों से पूछिए पानी का तल कब ज़्यादा चढ़ रहा है और क्यों चढ़ रहा है, कौन सा पत्थर ज़्यादा जगह घेर रहा है, किसका आयतन ज़्यादा है, किस पत्थर का आयतन कम है, ऐसा क्यों हो रहा है। इन तमाम प्रश्नों को बच्चों से आप पूछेंगे, उनके विचार को समझेंगे, उनमें के अंतर्गत होने वाली जिज्ञासाओं को आप समझेंगे और उस जिज्ञासाओं का महत्व देंगे। कभी-कभी ये जो वस्तुओं के आयतन की तुलना उनके द्वारा घेरी गई वस्तुओं की तुलना से की जाती है, जैसे मेज की दरार में कौन सी वस्तु ज़्यादा जगह घेर रही है, माचिस या साबुन की डिबिया, या कौन सी वस्तु बड़ी है, किसका आयतन ज़्यादा है, इत्यादि। ये सब बातें आप बच्चों से पूछ सकते हैं। इसकी तुलना बच्चे खुद कर सकते हैं और इसकी तुलना कैसे करेंगे इसको आप बच्चों की समझ में जानने का प्रयास करेंगे और उसके बाद दिए गए व्याख्यान के बाद अपनी स्पष्ट व्याख्या, स्पष्ट समझ बच्चों को देने की बात आप करेंगे। उपरोक्त गतिविधियों को जानने से बच्चों के यह समझने में मदद मिलेगी। क्या क्या सम अंडरस्टैंडिंग मिलेगी हमको कि हर वस्तु का एक नियमित और अनियमित आकार होता है। मतलब ये हर वस्तु का एक नियमित जो फिक्स होता है, एक अनियमित आकार जो कभी फिक्स नहीं होता, बदलता रहता है। नेक्स्ट, बड़ी वस्तु ज़्यादा जगह घेरती है। जो वस्तु बड़ी होगी उसका ज़्यादा जगह कवर करेगी, जो वस्तु छोटी होगी वो कम जगह कवर करेगी। नेक्स्ट, बड़ी वस्तु यानी पानी की सतह को ज़्यादा ऊपर उठाती है। जितनी ही बड़ी वस्तु रहेगी पानी उतना ही ऊपर आएगा। और जिस वस्तु का साइज ज़्यादा हो उसका आयतन भी ज़्यादा होगा। जिस वस्तु का और नेक्स्ट क्या हो सकता है, जिस वस्तु का आयतन कम होगा, जिस वस्तु की साइज का कम होगी उसका आयतन भी कम होगा। इस प्रकार से एक्टिविटी गतिविधियाँ आप करा करके इस प्रश्नों को आप उपरोक्त प्रश्नों को पूछ सकते हैं, देख सकते हैं। आयतन का संरक्षण, हम बच्चों में आयतन को संरक्षण कैसे करेंगे, इसको संरक्षण कैसे करते हैं, इसको देखते हैं। उनको आयतन के बारे में समझ कैसे पैदा करें कि इस संरक्षण करने का मतलब वस्तु की अवधारणा कैसे विकसित की जाए कि वस्तु का इमेज बच्चों के मन मस्तिष्क में परमानेंटली बन जाए, उस पर किसी का कोई प्रभाव न पड़े। घेरे गए आयतन की अवधारणा सीखते हुए बच्चे को पदार्थ की मात्रा के संरक्षण का भी एहसास रहना चाहिए। इसका आकलन हम निम्न गतिविधियों से करते हैं। जैसे एक शिक्षक अपनी कक्षा में बच्चों को घेरे गए आयतन का एहसास पहले ही दे चुका है, दे चुके थे। अब वे उन्हें यह समझाना चाहते हैं कि अलग-अलग आकृतियों की वस्तुओं का आयतन समान भी हो सकता है। इसके लिए लकड़ी के कुछ टुकड़े इस प्रकार से आप ले सकते हैं। हमें कौन सा प्रत्यय बच्चों को सिखाना है? हमें बच्चों को ये बातें सिखानी है कि अलग-अलग आकृति के जो वस्तु होते हैं जिसका आकार अलग होता है लेकिन, लेकिन उनका आयतन समान हो सकता है। ऐसे आर्टिकल्स को बच्चों को समझाना है। इस प्रकार से हम तीन आर्टिकल गुट लकड़ी के बने हुए गुटके को लेंगे। इस प्रकार से बना हुआ जो ए शेप, बी शेप और सी शेप में बना हुआ है। कंडीशन हमें ये बताना है, आकृति भले चेंज हो लेकिन इसका वो सेम होना चाहिए। क्या पलू आयतन सेम रहना चाहिए। हम अब एक्टिविटी गतिविधियाँ करा सकते हैं। इन गुटकों का आयतन समान है। किसी ने कोई उत्तर, बच्चों ने कोई उत्तर नहीं दिया, उन्होंने अपने प्रश्न को अलग ढंग से रखा। जैसे इस प्रश्न का कुछ ऐसा प्रश्न बच्चों से हम पूछेंगे, क्या इन गुटकों का आयतन समान है? बच्चों में समझ ही नहीं है, बता ही नहीं पाएंगे। उसके लिए अब हम क्या करेंगे, शिक्षक होने के नाते अपनी स्किल को चेंज करेंगे और पूछेंगे क्या इन सभी टुकड़ों को बराबर जगह चाहिए? मतलब कि क्या इन जो टुकड़े अलग-अलग से बने हुए हैं उनको समान जगह घेर रहे हैं, जितना जगह ये कवर कर उतना जगह ये भी कवर कर रहा है, तभी बच्चे नहीं कर पा रहे हैं, कोई बात नहीं। फिर, फिर हम प्रश्न चेंज करेंगे। मान लो चलो ये चॉकलेट के गुटके हैं, अब बताओ इन सब में बराबर मात्रा के चॉकलेट हैं? बच्चा नहीं, सब में अलग-अलग मात्रा, अलग-अलग चॉकलेट हैं। दूसरा, नहीं सर मुझे लगता है पहले दो टुकड़ों में मात्रा बराबर है, उन्हें अलग-अलग तरह से रखा गया है, परंतु तीसरे गुटके में समान है। समझ रहे हैं? और फिर जैसे अब देखो यहाँ तक कोई रिस्पॉन्स नहीं आ रहा था, लेकिन जब चॉकलेट का एग्जाम्पल दिया गया उस बॉक्स में, क्या इसमें सेम चॉकलेट रखे गए हैं? कुछ बच्चों ने कहा कि नहीं सेम नहीं है, कुछ बच्चों ने कहा नहीं पहले दूसरे में अलग है, लेकिन पहले और तीसरे में दो में सिमिलर लग रहा है, चॉकलेट सेम है लेकिन अलग-अलग ढंग से रखा गया है। उसके बाद नेक्स्ट, अब क्या तुम यहाँ आकर समझा सकते हो? लड़के ने कई तरह से दूसरे गुटके की तुलना करके पहले गुटके के साथ की। इस प्रकार से बच्चे ने पहले गुटके की तुलना दूसरे गुटके दूसरे प्रकार से बनी हुई आकृति के गुटके से की। यह वह यह कर ही रहा था कि अन्य बच्चे हल्ला करने लगे। कई बच्चों ने, जी सर पहले दो गुटके एक ही साइज के हैं, दोनों गुटकों सेम साइज के हैं। अब शिक्षक ने कहा जब दोनों गुटके सेम साइज के हैं, ऐसा क्यों, उसका साइज सेम क्यों है? कक्षा में अस्पष्ट होने लगा, भुनभुनाहट होने लगा, बच्चे नहीं समझ पा रहे थे। उसमें से किसी बच्चे ने रिस्पांस दिया कि सर ये सब बराबर जगह घेरते हैं, ये सब बराबर जगह घेरते हैं, इसलिए इनकी साइज सेम है। शिक्षक, क्या तुम इससे सहमत हो? क्या आप लोग इससे सहमत हो कि बराबर जगह घेरते हैं? अधिकांश बच्चों ने कहा हाँ सर हम सहमत हैं। तो फिर हम इसकी अंडरस्टैंडिंग समझ रहे हैं कि इसकी समझ कैसे पैदा करेंगे वॉल्यूम का। फिर मैं कह सकता हूँ कि इनका आयतन समान है। फिर बच्चे सहमत हुए। परंतु तीनों गुटकों में क्या कहोगे? परंतु तीनों गुटके के बारे में आप लोग क्या कहेंगे? उनका आयतन उतना ही है। यदि तुम इसे ध्यान से देखोगे तो पता चलेगा कि जो ऊंचाई से आधी मगर लंबाई उसकी दुगनी, परंतु बच्चे भ्रमित ना हो, भ्रमित जैसा हमने ये कंसेप्ट दिया, ये तीनों आकृतियाँ आपस में सेम हैं, लेकिन एक में की लंबाई हमने डबल कर दिया तो उसकी लम, उसकी हाइट डबल कर दिया तो लंबाई आधी कर दिया, लंबाई डबल कर दिया तो हाइट आधी कर दिया। लेकिन ऐसा नहीं है, बच्चे जब भ्रमित होने लगे, शिक्षक को उनके सामने जो अलग अलग शेप थे बी सी इस प्रकार से गुटके रखे, अंतर सिर्फ इतना था कि दो गुटके दो भागों में बटे हुए थे। इस प्रकार से हमने सेप उस लकड़ी के बने गुटकों को रखा और बच्चों को इसकी साइज के बारे में, अवधारणाओं के बारे में तो समझाने का प्रयास किया कि ये वही जगह घेरते हैं, उतना ही जगह घेरते हैं जितना कि अन्य गुटके कवर कर रहे हैं। और हम शिक्षक के द्वारा दूसरे गुटके के टुकड़ों को अलग किया, फिर उन्हें एक दूसरे के ऊपर इस तरह जमाया कि गुटका हूबहू दूसरे गुटके जैसा दिखने लगा। अब बच्चे समझ गए कि सभी गुटके के साइज समान हैं, जगह सेम घेरते हैं, शेप अलग हुआ है। तीनों गुटके में एक शेप समान प्रकार की जगह घेरते हैं, अर्थात इनके आयतन समान थे। इस प्रकार से प्रत्यय बच्चों के आयतन के कंसेप्ट में समझ में आए। बच्चे आयतन की अवधारणाओं को कैसे समझ रहे हैं, अलग-अलग आकृतियों के माध्यम से आयतन समान हो सकता है, इन तमाम बिंदुओं को आप स्पष्ट कर सकते हैं और इनमें को समझा सकते हैं। अब इसकी कैपेसिटी ने यूनिट देखते हैं, यूनिट ऑफ वॉल्यूम, इसका वॉल्यूम का यूनिट क्या है, मापक इकाई। आयतन नापने की मानक इकाई बताने के लिए एक सेंटीमीटर लंबा, एक सेंटीमीटर चौड़ा, एक सेंटीमीटर हाई, इसको मतलब one multiply one centimetre, one centimetre, one centimetre नाप वाले छोटे घन को इकाई के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। बच्चे को यहाँ दिक्कत आती है किसी ठोस वस्तु द्वारा घेरे गए आयतन तथा इसके संरक्षण की अवधारणा समझ लेने के बाद ही वह इस बात को नहीं समझ सकते। आयतन की तुलना किसी घन इकाई के बारे में उपयोग की जाती है। ठोस वस्तु के इकाई घनों को मिलाकर बन होने की बात इसलिए स्पष्ट नहीं होती क्योंकि कई सारी घन इकाइयों तो उन्हें नज़र ही नहीं आती। ये इसका थ्री डी फिगर बनाने का प्रयास किया गया। इसमें हम क्यूस क्यूबाइड में लेंथ ब्रेथ हाइट को कवर किया गया और ये एक प्रकार से क्यूब बनाया गया। इसमें देख रहे हैं one two three four five, ये one two three four five length breadth height में मान लेते हैं। ये देखिए one two three four five एक प्रकार से क्यूब बना हुआ है और एक एक सेंटीमीटर का मान लें तो one two three four five.
ये छोटा ब्रैकेट एक सेंटीमीटर मान ले तो five centimetre length, five centimetre breadth, five centimetre height हो जाएगी। इस प्रकार से फाइव सेंटीमीटर का क्यूब बना हुआ है ये। अब जाकर के किसी मेज, घनाकार मेज के मध्य भाग की जो इकाइयाँ होती हैं, इससे आप गतिविधियाँ लेकर के इसका मदद कर सकते हैं। लकड़ी के टुकड़े को बाग को बॉक्स के रूप में देख करके आप बच्चों को समझा सकते हैं। उसको जोड़ तोड़ के अलग आकृति बना सकते हैं। छोटे छोटे घनाकार टुकड़ों को जोड़कर बड़ा ब्लॉक बना सकते हैं। उसको बच्चों को खुद बनाने के लिए कह सकते हैं। इस प्रकार से छोटे छोटे बॉक्स से जब बड़ा बॉक्स बच्चे बनाएंगे, उनमें आयतन की समझ, आयतन की इकाई के बारे में, ढांचा के बारे में अवधारणा प्रत्येक कंसेप्ट हो जाएगा। इससे यह भी पता करने के लिए बच्चों को कहेंगे कि घनाकार गुटके के रूप में ब्लॉक का आयतन कितना है, कुल कितने सेंटीमीटर घन है। आप इन्हें टोलियों में काम करके भी कर सकते हैं। चार बच्चों की अलग अलग टोली बना देंगे। हर टोली द्वारा घनाकार टुकड़े में कोई कोई ढांचा बनाएगा, कोई लंबाई वाला ढांचा बनाएगा, कोई चौड़ाई वाला, कोई ब्रेथ वाला, कोई छोटे सेंटीमीटर माप का टुकड़ा बनाएगा। जैसे समांतर फलक होते हैं, खटफलक, घनाभ हर टोली के निम्न बिंदुओं पर चर्चा करने के लिए भी करेंगे कि आप इन सब बिंदुओं को स्पष्ट करेंगे। पूरे ढांचे में बनने में कुल कितने घन लगे, हर बच्चे बताएंगे। हर जितने पाँच छः टोली में बच्चों को बांट दे, पाँच टोली की संख्या बताएगी। ढांचों में परतों की संख्या कितनी है, कितनी परत बनी है, एक परत में कतार कितने हैं, एक पर, एक कतार में कितने घन हैं, एक परत जो है लेयर वाला पार्ट चाहे लेंथ का है चाहे ऊपर वाला या बगल वाला, उसमें घन कितने क्यूब हैं, इन घनों के रूप में ढांचे का आयतन कितना होगा। सारे घनों को गिनने के बजाय आयतन निकालने का और छोटा तरीका क्या हो सकता है। आप इस प्रकार से बच्चों को उसकी साइड भुजा के बारे में, घन के माप के बारे में पता लगा सकते हैं। घन की भुजा सेंटीमीटर में है इसको बता सकते हैं, उसका आयतन उन्होंने नाप करके सेंटीमीटर घन में है उसको बता सकते हैं। सेंटीमीटर घन को इस प्रकार से लिख सकते हैं। आयतन नापने की मानक इकाई क्या है, इस प्रकार से बने घने ढांचे का आयतन नापने के लिए एक मीटर भुजा वाले घन आयतन भी बना सकते हैं। इस प्रकार इसकी मीटर यूनिट क्यूब ये भी नाप सकते हैं, मानक इकाई बना सकते हैं। सेंटीमीटर में है सेंटीमीटर, मीटर में है तो metre cube, centimetre power three, इससे सेंटीमीटर क्यूब पढ़ते हैं। इस प्रकार से खुद बच्चों के द्वारा आप बता सकते हैं, उनको समझा सकते हैं। अब जब इन सब गतिविधियों के माध्यम से बच्चे ने ये सब सीख लिया तो वे खुद उसका आयतन जानने के लिए लंबाई गुणे चौड़ाई गुणे ऊंचाई कर लेंगे। घनाभ का मतलब कि ऐसी आर्टिकल ऐसा फिगर, ऐसा शेप जिसकी लंबाई और चौड़ाई और ऊंचाई सेम नहीं है, उसे क्यूबॉइड बोलते हैं। ऐसे आर्टिकल्स का आयतन निकालने के लिए उसके लंबाई में चौड़ाई और ऊंचाई का मल्टीप्लाई कर देंगे, जो इसकी यूनिट होगा यूनिट पावर थ्री हो जाएगा। और घन क्या है? घन का मतलब ऐसा आर्टिकल्स जिसमें तीनों डायमेंशन सेम हो, लंबाई चौड़ाई और हाइट ऊंचाई तीनों length equal to breadth equal to height, उसे हम घन बोलेंगे, क्यूब बोलेंगे। इस जब तीनों सेम है तो length multiplied length multiplied by length, length power three या B breadth power three, height power three तीनों हो सकता है। यूनिट जो भी होगा यूनिट पावर थ्री हो जाएगा। और इस प्रकार से आप आयतन निकाल सकते हैं क्यूबाइड का, क्यूब का। समझ में आया? ठीक स्टूडेंट, आज हम लोगों ने आयतन की समझ के बारे में, बच्चों की गतिविधियों के बारे में, उसकी समझ छात्रों में कैसे डेवलप किया जाए, देन उसके यूनिट्स के बारे में और उसके फार्मूलेज के बारे में समझाने का प्रयास किया हुआ है। आज के लिए इतना ही। Thank you class. हाँ, आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो आप वीडियो को लाइक शेयर अवश्य करेंगे और चैनल्स को भी सब्सक्राइब करेंगे।